हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Electronic Study यूट्यूब चैनल में। नमस्कार। आज के अपने इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपकी BTC या DElEd 3rd semester से। आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर यह है आपका भाग संख्या तीन, यानी कि तीसरा पार्ट आपका संस्कृत व्याकरण को लेकर के हम बात कर रहे थे दोस्तों। तो यहाँ पर आज आगे का चूंकि स्वरों के बारे में हम ऑलरेडी बात कर चुके थे कि आप संस्कृत व्याकरण में स्वर को कितने भागों में बांटोगे, कितने स्वर आपके देखने को मिलते हैं, उन सभी के बारे में आज हम बात करेंगे पूरी तरीके से संस्कृत भाषा में जो व्यंजन होते हैं उनको लेकर के, जो भी आपके व्यंजन के वर्ग होते हैं, जो भी व्यंजन के प्रकार होते हैं, भेद होते हैं, उन सभी को लेकर के बात करेंगे। दोस्तों आप लोगों को मैं बता दूं, ये आपका व्याकरण के तहत इसमें आ, जो टॉपिक है व्यंजन के बाद आपका कंप्लीट हो रहा है। एंड आफ्टर दैट आपका जो है संधि शुरू हो रहा है, जो है उसकी वीडियो भी आपको जल्दी ही मिल जाएगी। संधि क्या है, संधि के जितने भी प्रकार हैं आपकी, सबको एग्जाम्पल के सहित हम समझेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट है आपका संधि में तो हमेशा पूछा जाता है, आपकी चीज़ें पूछी जाती हैं। तो वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें। जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ चैनल को आप लोग सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, रेड बेल आइकन को भी दबा लें, जिससे कि नोटिफिकेशन आपको पूरी तरीके से मिलती रहे। दोस्तों संस्कृत व्याकरण यहाँ पर लिखा हुआ है आपका संस्कृत भाषा में व्यंजन, स्वर पढ़ चुके हो आप, तो थोड़ा सा इसके बारे में जान लेते हैं कि स्वरों की सहायता से उच्चारित वर्णों को आप क्या बोलते हो, व्यंजन बोलते हो। स्वर क्या थे, आप स्वतंत्र तरीके से जिनका उच्चारण कर रहे थे, ठीक है, किसी की सहायता लेने की ज़रूरत वहाँ पर नहीं थी। जबकि जब व्यंजन का आप जब उच्चारण कर रहे होते हो, मतलब उनका जब प्रोनाउंसिएशन कर रहे होते हो, तो आपको स्वरों की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है, यानी वॉवेल्स की ज़रूरत पड़ती है कॉन्सोनेंट्स को जो है उच्चारित करने के लिए, प्रोनाउंसिएट करने के लिए। यही यहाँ पर कहा जा रहा है, ठीक है। थोड़ा सा भी इंग्लिश में आप कनेक्ट करते चलिएगा तो आपको जो है अंग्रेजी वाला भी समझ में आएगा। वो बात अलग है कि इंग्लिश आपकी आपकी नहीं है, ठीक है। व्यंजनों का उच्चारण करते समय हमारी श्वास जो है वो वायु मुँह के किसी भी भाग या भाग यानी कि ओष्ठ हो सकता है आपका, यानी होंठ हो सकता है, तालू हो सकता है, आदि से टकरा करके या रुक करके बाहर आती है। इस बात का ख्याल रखिएगा। होता यह है कि आप जब व्यंजनों का उच्चारण करते हो तो कहीं ना कहीं से श्वास जो है वो वायु मुँह के किसी भी भाग से, यहाँ पर ये कहने का इनके मतलब है कि ये टकरा करके फिर रुक करके बाहर आती है, तो वहाँ पर कहीं ना कहीं से स्वर की हेल्प ली जा रही है, स्वर की सहायता ली जा रही है। तो ऐसे में आप व्यंजनों को डिफाइन कर सकते हो, बता सकते हो कि व्यंजन होते क्या हैं। आगे देख लेते हैं, यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये तो चलिए एक छोटी सी डेफिनेशन हो गई जिसको लेकर के हम बात कर लिए। व्यंजन के भेद, जिसको आप व्यंजन के प्रकार भी बोलोगे। क्या चीज़, व्यंजन के प्रकार। अब देख लेते हैं कि व्यंजन के कितने प्रकार देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आपका देखिए तीन भेद लिखा हुआ है कि व्यंजन के तीन भेद देखने को मिलते हैं।
सबसे पहला है स्पर्श व्यंजन। इसके बारे में थोड़ा बात कर लेते हैं कि जिन व्यंजनों के उच्चारण के समय जीभ मुख के अलग अलग स्थानों को स्पर्श करती है उन्हें स्पर्श व्यंजन करते कहते हैं। भाई स्पर्श का मतलब ही यही हुआ टच करना, ठीक है। जो आपके टच कर रहे हों ऐसे आपके कॉन्सोनेंट्स। कहने का मतलब ये है कि मुख के अलग अलग स्थानों को आप जैसे का खा गा घा कुछ भी बोलिए जो है, ये सारे क्या है आपके व्यंजन में ही आएंगे। चा छा जा झा ता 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 ना पा पा मा कुछ भी बोलिए आप जो है, ये स्पर्श व्यंजन, ये क्या होते हैं आपके, ये आपके मुख के अलग अलग स्थानों को टच कर रहे होंगे, स्पर्श कर रहे होंगे, और इसी वजह से, इसी कारणवश इन्हें जो है स्पर्श व्यंजन कहा जाता है। स्पर्श व्यंजनों की संख्या जो है 25 है, याद कर लीजिए 25 होती है, आपको 25 ही लिखना है, कुछ और नहीं लिखना है, ठीक है। हिंदी व्याकरण से काफ़ी डिफरेंट है, बुक्स में अलग अलग दिया हुआ है, तो प्लीज़ यहाँ पर वही कंसिडर करें जो फिलहाल मैं अभी बता रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। चलिए एक एक वर्गों को लेकर के बात कर लेते हैं। यहाँ पर आपका कचट तप करके है, आप ऐसे कर सकते हो का चा टा ता पा, ये वर्ड देखने को मिलते हैं, इतने वर्ग देखने को मिलते हैं। क्या है, वर्ग हैं ये, और इन्हीं वर्गों में वर्ड देखने को मिलते हैं। वर्ग मतलब आपका ग्रुप ऑफ जो वर्ड होते हैं उनका समूह आप बोल सकते हो ऐसे। तो का वर्ग, चा वर्ग, टा वर्ग, ता वर्ग और पा वर्ग, ठीक है। इनको लेकर के हम यहाँ पर बात करने वाले हैं, तो देख लेते हैं थोड़ा सा। यहाँ पर आप लोगों को सबसे पहला जो लिखा हुआ है आपका क्या है, का वर्ग है, जिसमें आपके पांच वर्ड आते हैं और यही आपके पचाम पच्चीस हो जाते हैं। हर एक में पांच वर्ड आते हैं और फाइव इंटू फाइव पचाम पच्चीस आपके टोटल ट्वेंटी फाइव होंगे आपके इसमें। तो का खा गा घा अंगा, इसमें कितने आएंगे, का खा गा घा अंगा, इतने तक आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद आता है आपका चा वर्ग, यानी कि चा छा जा झा इया, कितने हैं, चा छा जा झा इया। और उसके बाद आपका क्या आएगा, टा वर्ग को ले लीजिए आप जो है उसके जस्ट नीचे वाला, भाई मैं यहाँ की बात कर रहा हूँ टा वर्ग की। इसमें क्या हो जाएगा आपका, टा ठा डा ढा ड़ा, ड़ा करके लिखा हुआ है, ध्यान दीजिएगा। उसके बाद आपका ता वर्ग आता है, ता था दा धा ना, और सबसे लास्ट में आपका जो है पा वर्ग लिखा हुआ है, यानी कि पा फा बा भा मा। ये आपके वर्ड दोस्तों देखने को मिलते हैं कितने, पाँच, ठीक है, सॉरी पांच वर्ग देखने को मिलते हैं और उनमें वर्ड आपके पच्चीस टोटल हो जाएंगे। देखिएगा यहाँ पर थोड़ा आप आगे लिख लीजिएगा इसके कि का वर्ग का उच्चारण स्थान कहाँ होता है, तो इसका होता है आपका कंठ, ठीक है, का वर्ग का कंठ होता है। उसके जब आप चाचा चाचा इया बोलते हो तो ये क्या होता है, जिसको आप तालू बोलते हो ना, तालू मतलब क्या होता है, मुख के भीतर की छत का पिछला भाग। आप अपने मुख के भीतर जाइए, जी भीतर जाइए मतलब कंसीडर करिए, मुख के भीतर के छत जो होती है ना, ऊपर वाला भाग, उसका जो पिछला भाग होता है वहां से आप प्रोनाउंसिएट कर रहे होते हो, तो तालू या इसको तालव्य बोलते हैं चा वर्ग के लिए। क्या है आपका, तालव्य, यहाँ ता होगा तालव्य करके, ठीक है। और आपका जब आप बात करते हो टा वर्ग को लेकर के, तो दोस्तों टा जो है वो मूर्धा होता है, वर्ड का नाम मूर्धन्य करके आप बोल सकते हो। मूर्धा क्या होता है? मुख के भीतर की छत का अगला भाग। ठीक है, तालु में क्या था? मुख की छत के भीतर का पिछला भाग। जब आप मूर्धा की बात करते हो यानी टा वर्ग को लेकर के, तो उसमें मुख के या मुंह के भीतर की छत का अगला भाग होता है। ठीक है, ता वर्ग तो आप जानते हो, ता था दा ना, आपका दंत कहीं ना कहीं से आपका टच हो रहा है, दंत में आ जाएगा यानी कि ऊपरी दांतों के निकट से। यहाँ पे जो पा वर्ग है वो किससे होगा? ओष्ठ से होगा आपके, यानी होठों से आपको जो है देखने को मिलेगा। जब आप पापा पापा माँ बोलते हो ना, दोनों होठों से, तो होष्ठ बोलते हैं। आशा करता हूँ कि ये चीज़ आपको क्लियर होगी अब। ठीक है, इसको भी ज़रूर लिख लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, अलग से आप इसको लिख लीजिएगा। दोस्तों दूसरा जो प्रकार है वह है अंतस्थ व्यंजन का, यानी अर्धस्वर भी लिखा हुआ है, इसको कहते हैं। जिन व्यंजनों का उच्चारण करते समय जीभ पूरी तरह से उच्चारण अवयवों को स्पर्श नहीं करती है। स्पर्श व्यंजन में स्पर्श कर रही होती है, अंतस्थ व्यंजन में स्पर्श पूरी तरीके से नहीं करती है। ठीक है, जैसे अगर मैं बात करूँ, यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है आपका, इनकी संख्या केवल चार है, यहाँ पे देख लीजिएगा, या रा लावा, यही तो होते हैं अंतस्थ व्यंजन। कई बार आपके एग्जाम में पूछे गए हैं और आपने आंसर भी दिए होंगे सही। ठीक है, जो हिंदी में होते हैं ना आपके अंतस्थ व्यंजन, एग्जैक्टली आपके संस्कृत व्याकरण में भी आपको अंतस्थ व्यंजन देखने को मिलते हैं। दोस्तों यहाँ पर अनअकैडमी के बारे में थोड़ा सा है, आप चाहें तो इसको देख सकते हैं। चूँकि आपका पूरी तरीके से कोर्स मैं तेज़ी से अनअकैडमी पर करवा रहा हूँ, पेपर वन, पेपर टू और कंप्यूटर आपका अभी चल रहा है, एसएसटी और बाकी रेस्ट ऑफ द सब्जेक्ट्स वहाँ पर जल्दी ही आएंगे। तो आपको करना ये है, गूगल प्ले स्टोर से अनअकैडमी लर्निंग एप्लीकेशन डाउनलोड करना है। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है, ये है लर्निंग एप्लीकेशन। उसके बाद मेरे नाम MAHESH MISHRA से वहाँ पर सर्च करना होगा, सर्च एडुकेटर करके लिखा होगा, आप उसको ओपन करोगे खुद ही पता लग जाएगा। वहाँ पर मुझे फॉलो करना होगा, जैसे आप यूट्यूब चैनल्स पर चैनल को सब्सक्राइब करते हो, रेड बेल आइकन दबाते हो, वहाँ पर सिंपली आपको फॉलो करना है। अगर आप मुझे फॉलो कर लेते हैं तो जो भी वीडियोज़ या नोटिफिके-, वीडियोज़ या लेक्चर्स मैं अपलोड करूँगा उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी और आप अपने आप को अपडेटेड रख पाएंगे। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, जी हाँ ये आपका वीडियो है, चल रहा होगा मोबाइल में, यहाँ पर ऐसे साइन होगा, यहाँ पर क्लिक करिएगा इसी साइन पर वी करके, तो लिंक्स आपको दिख जाएंगी। यहाँ पर लिंक दी हुई है, डायरेक्ट आप जा करके भी देख सकते हैं। दोस्तों आते हैं तीसरे टाइप में, ऊष्म व्यंजन। लिखा हुआ है जिन व्यंजनों को बोलते समय मुख में हवा रगड़ खाकर ऊष्म या गर्म होकर के बाहर निकलती है। ऊष्म का मतलब क्या हो? ऊष्मा ही होता है ना, जैसे, और इनकी भी संख्या कितनी होती है? चार होती है, शा शा सा हा, ये चार वर्ण आपके देखने को मिलते हैं जब आप ऊष्म व्यंजनों को लेकर के बात करते हैं। हूबहू आपके वैसे ही हैं जैसा आपका हिंदी व्याकरण में था व्यंजन, वैसे इसमें भी हैं, लेकिन वहाँ पे ड़ा और ढा दो व्यंजन और ऐड हो रहे थे। किसमें, मैं बताए दे रहा हूँ। यहाँ पर जो ये आप संख्या 25 देख रहे हो, ये, ये वाली, उसमें आपके दो व्यंजन और ऐड हो रहे थे, एक तो ड़ा करके और एक ढा, इनको भी व्यंजन में ऐड कर लिया गया था तो सत्ताईस हो गए थे। मैंने आप लोगों को इसके पहले वाले वीडियो में बताया हुआ है कंपेयर करके कि हिंदी व्याकरण और संस्कृत व्याकरण में कैसे कैसे आप लिखोगे, ठीक है। ऊष्म व्यंजन कुछ अन्य प्रकार भी होते हैं दोस्तों, थोड़ा सा जान लेते हैं इनके बारे में। इसके अलावा आयोगवाह और संयुक्त व्यंजन वर्ण होते हैं। आयोगवाह के बारे में जान लेते हैं। अंग और आह जो है वही आयोगवाह होते हैं, ये ना तो आपके स्वर होते हैं और ना ही व्यंजन, ध्यान दीजिएगा। अंग और आह कई बार आपका आयोगवाह पूछा गया है तो इसको आप ना स्वर में काउंट करेंगे और ना ही इसको आप व्यंजन में काउंट करेंगे। उसके बाद आपका संयुक्त व्यंजन होते हैं या संयुक्ताक्षर जिसको आप बोलते हो, थोड़ा सा याद आया होगा, संयुक्ताक्षर वगैरह मैं पहले भी पढ़ा चुका हूँ। संयुक्त व्यंजन, जब दो व्यंजन वर्ण मिल करके एक वर्ण का रूप ले लेते हैं तो उन्हें संयुक्ताक्षर व्यंजन कहा जाता है। दो व्यंजन वर्ण मिल रहे हैं यहाँ पर, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। और उनको क्या बोल दोगे आप? संयुक्ताक्षर व्यंजन बोल दोगे। आपने क्षा, त्रा, ज्ञा, श्रा ये चार सुने थे ना, तो यहाँ पर क्षा भी है, त्रा भी है, ज्ञा भी है, श्रा भी है, लेकिन दो और वर्ण देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। यानी वहाँ पर आपके चार थे, यहाँ पर आपको छः देखने को मिल रहे हैं। तो थोड़ा सा इसको कंसिडर करके चलिएगा। क्षा को का आप कैसे बनाते हो? का प्लस शा, पेटचिरवा वाला शा है ये। पेटचिरवा कैसे होता है? ऐसे पास से पेट होता है, मतलब ऐसे ही आपने पेट चीर दिया इसका, ये पेटचिरवा वाला शाह हो गया, ठीक। और हलंत लगा दीजिएगा ज़रूर, चूँकि आप वर्णों को विच्छेदन कर रहे हैं, उनका विग्रह कर रहे हैं, तो हलंत लगाना ज़रूरी होगा। तो का प्लस शा क्षा बन गया, ता प्लस रा आपका त्रा बन गया, जा प्लस या ज्ञा बन गया। शाह के नीचे आपके देखिए हलंत है, शलजम वाला है, और रा यहाँ पर श्रा बन गया आपका। यहाँ पर द्या करके लिखा हुआ द्या, तो द्या में दा प्लस या नीचे लगा सकते हैं, देखिए दा के नीचे भी आप हलंत लगा सकते हो, ठीक है, द्या हो गया। और यहाँ पर द्वा करके लिखा हुआ द्वय, जैसे कहते हैं द्वितीय करके लिखते हो आप, तो दा के नीचे हलंत है और वा के नीचे भी आपका जो है हलंत लगा हुआ है। तो ये आपका क्या हो गया, जब आप बात करते हो संयुक्ताक्षर वर्णों को लेकर के या संयुक्ताक्षर व्यंजन को लेकर के संस्कृत व्याकरण में। दोस्तों आशा करता हूँ कि इस टॉपिक में या इन व्यंजनों में जो भी मैंने बताया वो आपको पूरी तरीके से क्लियर होगा। इसमें कोई भी दिक्कत है, समस्या है तो आप कमेंट में पूछ लीजिएगा, उसको मैं बता सकता हूँ, आपका कमेंट में मैं रिप्लाई कर दूंगा। आपका फेसबुक पेज भी है ElectronicStudy, आप लोग वहाँ पर जा कर के प्लीज़ जा कर के उसको भी लाइक करें। वहाँ पे वहाँ पर भी आप मैसेजेस कर सकते हो, मुझे इंडिविजुअल मैसेज कर सकते हो। इंस्टाग्राम पे महेश एल के ओ करके आईडी है, स्पेस नहीं है, महेश एल के ओ, वहाँ पर आप मुझे फॉलो कर सकते हो या ElectronicStudy को फॉलो कर सकते हो, आपको जवाब वहाँ पर दिया जाएगा कोई भी समस्या या फिर किसी भी सवाल के लिए। नेक्स्ट वीडियो में अपने संधि को लेकर के जल्दी ही मिलेंगे और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें जिन्होंने अभी तक नहीं किया है। वीडियो को भी लाइक कर दिया करें और सबसे बड़ी चीज़ शेयर शेयर कर दें अपने सहपाठियों के साथ में या जो भी आपके जानने में है। और सबसे बड़ी बात एक और, आपके जो जूनियर्स है प्लीज़ उनको बताइए कि सेकंड सेमेस्टर का सिलेबस अनअकैडमी पर पूरी तरीके से अवेलेबल है, वो लोग वहाँ से जा कर के पढ़ें। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में आपका जो संधि टॉपिक है उसको लेकर के। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।